Hey guys and welcome to our channel THEENGINEERINGBUDDY. सभी बच्चों के नए एकेडमिक ईयर स्टार्ट हो गए हैं। हर नए एकेडमिक ईयर के साथ बच्चे वेट करते हैं अपनी स्कॉलरशिप का, और एक पार्ट है जो सबसे ज्यादा कंफ्यूज करता है बच्चों को, वो है filling of a declaration form. Scholarship apply करने के लिए काफी सारे डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ते हैं, उसमें से एक होता है Declaration फॉर्म जिसे हमें फिल करना होता है। ये Declaration फॉर्म MAHADBT के वेबसाइट पर ही मिलता है। इसे अक्सर Beneficiary या अंडरटेकिंग फॉर्म भी कहा जाता है। एक Declaration फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या वो ऐसे स्टेप्स हैं जिनसे आप करेक्टली Declaration फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं, तो ऊपर आई बटन पे यहाँ आपको एक वीडियो दिख रहा होगा, वहां पर हमने स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन किया है कि आप एक Declaration फॉर्म को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस Declaration फॉर्म को एक्चुअली में भरा कैसे जाता है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि ये Declaration फॉर्म दिखता कैसा है। सो गाइस, ये है हमारा Declaration फॉर्म यानी कि Pratigyapatra। अब जैसा कि आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा फॉर्म मराठी में है, तो कई बार इसे पढ़ना समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आइए अब हम देखते हैं कि इसको करेक्टली कैसे भरना है। सो ये जो पहला ब्लैंक है यहाँ पर आता है आपके फादर का नाम, इसके बाद यहाँ पर उस एरिया का नाम जहाँ पर आप रहते हैं, फिर यहाँ पर आपके तालुका का नाम, एंड फिर लास्टली यहाँ पर आएगा आपके जिले का नाम। इसके बाद यहाँ इस ब्लैंक में आपको लिखना है कि आप टोटल कितने भाई बहन हैं। जैसे कि अगर आप दो भाई दो बहन हैं तो आप यहाँ पर लिखेंगे चार, सिमिलरली तीन, जितने भी टोटल आप हैं आपको यहाँ पर उसे नंबर में मेंशन करना है। इसी के साथ साथ आपको यहाँ नीचे स्पेसिफाई करना है कि आप में से कितने भाई हैं एंड कितनी बहनें, मतलब बेसिकली कितने बॉयज हैं एंड कितने गर्ल्स। इसके बाद यहाँ इस वाले ब्लैंक में कैंडिडेट यानी कि आपके खुद का नाम आएगा। इसके बाद यहाँ नीचे इन चारों में से आपको सिलेक्ट करना है कि आप कौन से नंबर के भाई या बहन हैं, मतलब आप सबसे बड़े हैं कि आप बीच के हैं, तीसरे हैं या चौथे हैं, उस हिसाब से। और सिमिलरली आपको यहाँ पर अपना जेंडर सिलेक्ट करना है, बस आपको एक टिक करना है यहाँ पे सिंपली। उसके बाद यहाँ नीचे आएगा आपके कॉलेज का नाम और उसके नीचे यहाँ पर आएगी आपकी ब्रांच, आप कौन से ब्रांच से हैं आपको वो मेंशन करना है। उसके बाद इस वाली लाइन में आपको अपने स्कॉलरशिप का नाम लिखना है। ये जो लास्ट वाला कॉलम है यहाँ पर आपको बताना है कि आपकी फैमिली में कितने लोग पहले इस स्कॉलरशिप को, जो नाम आपने पहले मेंशन किया था, उस स्कॉलरशिप को यूज कर चुके हैं, मतलब किन लोगों ने पहले भी ये स्कॉलरशिप ले रखी है आपकी फैमिली में से। अगर जीरो है तो आप यहाँ पर जीरो लिखेंगे, नहीं तो नंबर्स में लिख सकते हैं वन टू, एंड जो भी लोग रहेंगे आपको यहाँ पर इस जगह उनके नाम लिखने हैं स्पेसिफिकली जितने भी हैं। इसके बाद बस कैंडिडेट को यहाँ पर अपने सिग्नेचर करने हैं और यहाँ पर आएंगे कैंडिडेट के फादर के सिग्नेचर। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखनी है डेट और रेसिडेंशियल एरिया।
सो गाइज आई होप आपको समझ आ गया होगा कि ये Declaration फॉर्म कैसे भरा जाता है। ये जो फॉर्म है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे अच्छे से भरना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, या अगर आपको हमसे पर्सनली कुछ पूछना है तो आप हमें डीएम कर सकते हैं हमारे Instagram पे, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So that is it for today guys. Video अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके जाओ एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करो एंड अपने क्लासमेट्स को बताओ कि Declaration फॉर्म कितना जरूरी है एंड उसे कैसे भरा जाता है। सो, मिलेंगे अगली बार किसी और क्वेरी के साथ, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे कनेक्टेड।